नमस्कार, मैं कृतिका स्वागत करती हूँ आपका किस्मत बदलने वाले कार्यक्रम किस्मत आपकी में। जब भी कोई व्यापार करता है तो वो यही सोचता है कि उसका उस व्यापार से अच्छा मुनाफा हो, उसका कारोबार दिन दोगुनी और रात चौगुनी गति से वृद्धि करे। लेकिन समस्या तो तब पैदा हो जाती है जब मुनाफे की बजाय घाटा हो और रात दिन की मेहनत के बाद भी गुजारा मुश्किल हो रहा हो। आज हम आपको ऐसे ही सरल उपाय और मंत्र बताएँगे जिनसे आपके कारोबार को अच्छी वृद्धि मिले और साथ ही माँ लक्ष्मी की कृपा हो। और उसके लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है जाने माने ज्योतिषाचार्य और वास्तु विशेषज्ञ Pandit Mukesh Shastri जी। गुरुजी, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
जय अम्बे।
गुरुजी से हम व्यापार में वृद्धि के उपाय जानेंगे, पर उससे पहले हम आपको बता दें कि हमें काफी जगहों से ईमेल्स और लेटर्स आए हैं जिनके माध्यम से दर्शक अपनी समस्या हमें बता रहे हैं। हम एक बार फिर से आपको याद दिला दें कि कार्यक्रम के माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान जानने के लिए अब आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। हमारा नंबर है one eight six one four two triple four double five one three. गुरुजी, सबसे पहले हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि व्यापार में मुनाफे या घाटे के पीछे कौन से भाव होते हैं?
जन्म कुंडली के अंदर चतुर्थ और दसम स्थान इच्छा शक्ति और कर्मठता के सूचक होने के कारण धन कमाने में सहायक सिद्ध होते हैं। वहीं दूसरी ओर षष्ठेश, अष्टम और द्वादश भाव कर्ज, हानि और परेशानी देने वाले होते हैं। और आपकी जन्म कुंडली में जो एकादश स्थान है वो आपकी आय में वृद्धि करवाता है, आपको धन लाभ देता है। आज मैं आपके सामने एक बहुत विशेष उपाय लेकर आया हूं और यह उपाय अगर आप करेंगे तो मां लक्ष्मी की कृपा आप पर हमेशा बनी रहेगी।
गुरुजी, जैसा कि हमने कहा, हमें काफी लोगों से ईमेल मिले हैं। ये ईमेल हमें भेजा है हिना चंदनानी जी ने। इनका एक बेटा है जिसकी जन्म तिथि है 8 नवंबर 2007, जन्म समय है सुबह चार बजकर पैंतालीस मिनट और जन्म स्थान है अहमदाबाद। ये जानना चाहती है कि इनका बेटा बोलता नहीं है तो वो कब से बोलना शुरू करेगा?
हिना जी, आपके बच्चे की जन्म कुंडली के अंदर दो ग्रह शुक्र और सूर्य नीच के होकर बैठे हुए, शुक्र लग्न के अंदर नीच का होकर बैठा हुआ है। यह नीच का शुक्र आपके बच्चे को फिजिकल अनफिट बना देता है। आपको मैं कुछ उपाय बताने जा रहा हूं, अगर आप ये उपाय करें तो आपका बच्चा शीघ्र ही बोलने लग जाएगा। प्रतिदिन रात्रि के अंदर आपका बच्चा जिस स्थान पर सोता है वहां पर एक तांबे के पात्र में जल भर के रखें और सुबह उस जल को अगर आप बच्चे को पिला दें तो बहुत जल्दी आपका बच्चा बोलने लग जाएगा। एक स्टील की चरी लेकर उसमें सात तरह का अनाज भरें और बच्चे के सिर के ऊपर से सात बार घुमा के शुक्रवार के दिन उसको किसी मंदिर के अंदर दान कर दें और नित्य उसको स्नान कराते वक्त अगर गोदुग्ध डालकर इसे स्नान करवाएं तो आपके बच्चे का जो स्वास्थ्य है, आपके बच्चे की जो बोलने की समस्या है वो बहुत जल्दी दूर हो जाएगी।
गुरुजी, हम बात कर रहे थे व्यापार में वृद्धि के बारे में, तो अब हम आपसे जानना चाहेंगे कि ऐसे कौन से सरल उपाय हैं जिनसे व्यापार में वृद्धि की जा सकती है।
अगर आपको व्यापार में वृद्धि चाहिए, माँ लक्ष्मी की कृपा चाहिए, तो मैं आज आपको एक बहुत ही चमत्कारिक और दुर्लभ प्रयोग बताऊंगा। इस प्रयोग में मंत्र की विशेष भूमिका है। आप इस मंत्र का जाप करें विधिवत। अगर आप इसका अनुष्ठान कर लें तो माँ लक्ष्मी के साथ साथ भगवान गणेश की कृपा भी आपके ऊपर बनी रहती है। मंत्र इस प्रकार है: ओम श्रीम गंग सौम्याय गणपते वर वरद सर्वजन्म में वशमनाय स्वाहा। नित्य प्रतिदिन इस मंत्र का 108 बार जाप करें। किसी भी शुक्ल पक्ष के बुधवार या शुक्रवार के दिन प्रातः स्नान आदि से निवृत्त होकर लाल वस्त्र धारण करके आप पूर्वाभिमुख या उत्तराभिमुख होकर आसन के ऊपर बैठ जाएं। प्राणायाम करके मां लक्ष्मी और गणेश जी भगवान की पूजा का संकल्प करें, उनका आह्वान करें। उसके पश्चात एक लाल वस्त्र चौकी के ऊपर बिछाकर भोजपत्र या रजत पत्र के ऊपर आप इस मंत्र को चमेली की कलम से लिख लें। उस मंत्र के लिखने के पश्चात आप इसका पंचोपचार, षोडशोपचार पूजा करें, 108 बार जाप करें तो कुछ दिनों के भीतर आपके व्यापार में, आपके परिवार में बहुत ही चमत्कारिक परिवर्तन देखने को मिलते हैं।
गुरुजी, हमें दूसरा ईमेल भेजा है अंशुल कुमार शर्मा जी ने। इनकी जन्म तिथि है 12 अगस्त 1990, जन्म समय है शाम को छह बजकर पचपन मिनट, जन्म स्थान है अगवाना, उत्तर प्रदेश। ये जानना चाहते हैं कि इन्होंने मई 2011 में बेहतर परसेंट से बीटेक पास किया है, पर नौकरी नहीं लग रही है, तो इनकी नौकरी कब लगेगी?
अंशुल जी, 29 जून 2012 से आपका गोल्डन पीरियड चालू हो रहा है। उसके पश्चात न केवल आपकी अच्छी नौकरी लगेगी बल्कि आप अपनी जिंदगी में बुलंदियों को छुएंगे। हनुमान जी की आराधना करना ना भूलें। आप अगले 4-5 महीने, विशेषकर अगले 4-5 महीने आप हनुमान जी की आराधना करें। नित्य हनुमान जी के सामने तेल का दीपक जलाएं और सफेद मूंगा आप चांदी की अंगूठी में धारण करें तो बहुत जल्दी आपकी नौकरी लगने की संभावना बन जाती है।
गुरुजी, अभी आपने व्यापार वृद्धि का मंत्र बताया था, तो इसको करने की विधि क्या है ये भी हमारे दर्शकों को बता दीजिए ताकि वो खुद इसको कर सकें।
लाल वस्त्र धारण करके आप इस मंत्र का जाप करें। रुद्राक्ष या लाल चंदन की माला से आपको जाप करना चाहिए। पूजन के समय रक्त कनेर, कमल के पुष्प, लाल चंदन, दुर्वा, मोदक और पंचमेवा माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश जी को अर्पण करें। उसके बाद में जाप पूर्ण होने के बाद में आप भगवान गणेश जी की, माँ लक्ष्मी की आरती करें। कुछ ही दिनों में आपका जो आर्थिक संकट है वो दूर हो जाता है।
गुरुजी, अब वक्त है आज के ज्योतिष विशेष उपाय का, तो क्या विशेष उपाय बताएंगे आज आप हमारे दर्शकों को?
यदि आप व्यापार में वृद्धि करना चाहते हैं, लाभ कमाना चाहते हैं, तो आज तंत्र ज्योतिष का मैं आपको एक विशेष उपाय बताने जा रहा हूं। शुक्रवार की रात को 1.25 किलो चने पानी के अंदर भिगो दीजिए। शनिवार को सुबह उसे तेल में फ्राई करके उसके 3 भाग कर दीजिए।
पहला भाग उसका काले घोड़े को खिला दीजिए, दूसरा भाग किसी कुष्ठ रोगी को खिला दीजिए और जो तीसरा भाग है आपके सिर के ऊपर से एंटी क्लॉकवाइज सात बार घुमाकर आप किसी चौराहे पे अगर छोड़ देते हैं तो आपके व्यापार में वृद्धि में जितनी भी रुकावटें आ रही हैं वो खत्म हो जाती हैं। ऐसा प्रयोग आप कुछ दिनों तक करें, आपको 100 परसेंट आपको उसका विशेष लाभ मिलता है।
तो देखा आपने कितना सरल उपाय बताया है गुरुजी ने। हम एक बार फिर से आपको याद दिला दें कि दर्शकों की सुविधा के लिए हमने एक टेलीफोन सेवा भी शुरू कर दी है। हमारा नंबर है one eight six one four two triple four double five one three. यहाँ हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद बात करेंगे वास्तु की। वास्तु में जानेंगे ईशान कोण के बारे में। तो जुड़े रहिए किस्मत आपकी से, लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आपका किस्मत आपकी में, और हमारे साथ मौजूद हैं जाने माने ज्योतिषाचार्य और वास्तु विशेषज्ञ Pandit Mukesh Shastri जी। और गुरुजी से हम जानने वाले हैं कि हमारे घर का ईशान कोण हमारे जीवन को किस तरह प्रभावित करता है। लेकिन एक बार फिर से हम आपको याद दिला दें कि दर्शकों की सुविधा के लिए हमने एक टेलीफोन सेवा शुरू कर दी है। हमारा नंबर है one eight six one four two triple four double five one three. Guru ji, सबसे पहले हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि ईशान कोण होता क्या है और इसका क्या महत्व है।
आपके घर का पूर्व और उत्तर का जो कोना होता है वो ईशान कोण कहलाता है। वास्तुशास्त्र में ईशान कोण का बहुत महत्व बताया गया है। देवगुरु बृहस्पति का इस स्थान पर आधिपत्य है। वास्तु पुरुष का मस्तक भी इसी स्थान पर बताया गया है, जिसे हम भगवान शिव के शीश की होने की संज्ञा भी देते हैं। पूर्व और उत्तर दोनों ऐसी दिशा हैं जहां से सबसे ज्यादा शुभ ऊर्जा आपके घर में प्रवेश करती है, इसलिए आपके घर का जो ईशान कोण है वो बाधित नहीं होना चाहिए। ईशान कोण साफ सुथरा और शुद्ध होना चाहिए। अगर आपका ईशान कोण बाधित है या उसमें कोई दोष है तो सामाजिक अपयश, मानहानि, धनहानि, गंभीर रोग आपके घर में आसानी से प्रवेश कर जाते हैं। विवाह योग्य अगर आपके घर में कन्या है तो उसके विवाह के अंदर बाधा आती है। ईशान कोण का जागृत होना आपके घर की समृद्धि के लिए बहुत आवश्यक है। अगर इस ईशान कोण के अंदर जल का स्थान नहीं है, पूजा का कमरा नहीं है या अध्ययन कक्ष नहीं है तो गंभीर वास्तु दोष माना जाता है।
गुरुजी, हम बात कर रहे हैं ईशान कोण की, तो हम जानना चाहेंगे कि ईशान कोण में क्या-क्या होना चाहिए।
ईशान कोण को जल प्रधान क्षेत्र माना जाता है। अंडरग्राउंड वाटर टैंक, पानी रखने का स्थान, पीने के पानी रखने का स्थान, आप इसे ईशान कोण के अंदर बना सकते हैं। प्रवेश द्वार ईशान कोण में सबसे ज्यादा शुभ माना जाता है। अगर आपके घर का प्रवेश द्वार ईशान कोण के अंदर है तो मां लक्ष्मी बहुत आसानी से आपके घर में प्रवेश करती है। बच्चों के पढ़ने के लिए ये सबसे शुभ स्थान बताया गया है। इस जगह पे आप बच्चों का स्टडी रूम बना सकते हैं। अगर बच्चे आपके यहाँ बैठ के पढ़ते हैं तो उनकी एकाग्रता में हमेशा बढ़ोतरी होती रहती है। पूजा का कमरा आप इस स्थान पे बना सकते हैं। भगवान को रखने का सबसे शुद्ध स्थान ये बताया गया है। अब अगर आपको साधना कक्ष बनाना है तो आप इस स्थान पर बनाएं। यह ध्यान रखें, आप इस क्षेत्र को कभी भी बंद ना करें। ये क्षेत्र अगर आपका बंद है तो शुभ ऊर्जा आने का जो रास्ता है वो बंद हो जाता है। इस क्षेत्र को ज्यादा से ज्यादा खुला रखें, यहाँ पर कोई भारी सामान नहीं रखें, तो आपको इस ईशान कोण के विशेष लाभ देखने को मिलते हैं।
अब ये भी बता दीजिए कि ईशान कोण में क्या-क्या नहीं होना चाहिए।
ईशान कोण के अंदर कभी भी शौचालय नहीं बनाए। अगर आपका ईशान कोण के अंदर शौचालय है तो आपके जो घर की जो शुभ ऊर्जा है वो बहुत नकारात्मक होकर आपके घर में प्रवेश करती है। आपके घर में हमेशा हारी बीमारी बनी रहती है, परेशानियों का सामना करना पड़ता रहता है। भारी सामान जो है ईशान कोण के अंदर ना रखें और ईशान कोण के अंदर आप कभी भी किचन ना बनाएं, अग्नि का स्थान ना दें, क्योंकि जल प्रधान क्षेत्र है, जल और अग्नि का बैर है। अगर आपने वहां किचन बना दिया है तो आपके घर में बेहद मारक प्रभाव देखने को मिलते हैं। ईशान कोण को जितना शुद्ध हो सके उतना आप रखें, मां लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर हमेशा बनी रहेगी।
गुरुजी, ये तो हमने जान लिया कि ईशान कोण में क्या-क्या हो और क्या ना हो। अब ये भी बता दीजिए कि यदि ईशान कोण में कोई दोष हो तो उसके क्या-क्या उपाय हैं।
ईशान कोण के दोष को दूर करने का सबसे अच्छा जो उपाय है, ईशान कोण के अंदर आप एक पीतल के पात्र में जल भर के रखें, उसमें थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा केसर, थोड़े से तुलसी के पत्र और पंच धातु अगर आप ईशान कोण के अंदर भर के रखते हैं तो आपका ईशान कोण का जो दोष है वो दूर होता है। ध्यान रखें कि अगर वो रोज पानी को बदल सके तो अति उत्तम है, नहीं तो सप्ताह में एक बार आप उस पानी को बदल दें। ईशान कोण के अंदर आप तुलसी का पौधा लगाएं, शालिग्राम और भगवान शिव को वहां पे स्थापित करके रोज अगर आप ईशान कोण के अंदर तुलसी की पूजा करते हैं तो ईशान कोण से संबंधित जितने भी दोष हैं आपके घर में वो समस्त दूर हो जाते हैं। यदि आपका ईशान कोण बड़ा हुआ है या कटा हुआ है तो वहां पर आप एक शीशा लगाएं, अपने माता-पिता की सेवा करें और अपने गुरु का आदर करें। ईशान कोण से संबंधित सभी वास्तु दोष स्वतः ही दूर हो जाते हैं।
हम उम्मीद करते हैं हमारी ये जानकारी आपके घर के ईशान कोण के दोषों को जरूर दूर कर देगी। गुरुजी, अब वक्त है आज के वास्तु के विशेष उपाय का, तो क्या है आज का वास्तु विशेष उपाय?
रोजाना अगर आप अपने घर में गौमूत्र का छिड़काव करें तो आपके जो घर की जो ऊर्जा है वो शुभ रहती है। जितने भी नकारात्मक प्रभाव आपके घर में मौजूद हैं वो दूर हो जाते हैं।
गुरुजी, वक्त है पावर मंत्र का, तो क्या पावर मंत्र बताना चाहेंगे आप हमारे दर्शकों को जिसका लाभ कोई भी व्यक्ति ले सकता हो?
यदि आप मां लक्ष्मी की कृपा चाहते हैं, रिद्धि सिद्धि और बुद्धि के दाता भगवान गणेश जी की कृपा चाहते हैं तो आप इस मंत्र का जाप करें। ओम एक दंताय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात। गणेश जी भगवान का इस मंत्र का जाप करें, आपको विशेष लाभ मिलेगा।
हम उम्मीद करते हैं आज का एपिसोड आपको जरूर पसंद आया होगा। किस्मत आपके कार्यक्रम आपकी किस्मत बदलने के लिए है। आपकी ज्योतिष और वास्तु से जुड़ी समस्याओं का समाधान जानने के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है one eight six one four two triple four double five one three. आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है ई टी वी किस्मत आपकी at the rate Gmail dot com. आप चाहें तो हमें लेटर भी लिख सकते हैं। हमारा एड्रेस है किस्मत आपकी, E T V Rajasthan, five oblique ninety six A, Bhawani Singh lane, Bhawani Singh road, C scheme, Jaipur. अगले एपिसोड तक के लिए दीजिए इजाजत। तब तक खुश रहिए और अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।